बुड मॉर्णी दोस्तों वेल्का में यूटीब चनल में मैं हूँ चन्या ने फिर से एक ट्लेक्ट्रीकल के नहीं वीडियो लेकिया आज हम बात करेंगे आर्थिंग के बारे में जब भी लाइटिंग होता है तो लाइटिंग जब दिर्दी है तो उसी जगह में बहुत क्लासिकेशन ऑफ आर्थिंग वह भी आर्थिंग कुसिस करेंगे कौनसा अर्थिंग कि दर ही जोता है एक जाने के कुसिस सकरेंगे इस वीडियो में लश्च तक बने रहे एक वीडियो के अंतर हम लोग फस्ट देखेंगे definition of electrical अथीर्थिंग का definition हम लोग पहले देखेंग ता electrical energy to ground by low resistance oil is known as earthing किसी भी एक low resistance oil के अंदर से electrical energy को transfer करेंगे ground के तरफ that's called earthing types of earthing, earthing कितना type का होदा है mainly five types of earthing used in electrical system हम लोग electrical system के अंदर five types का हम लोग earthing यूज करते है पहला है, strip earthing और इसका और एक नाव है or earthing एक किदर यूज होता है ना, ये mainly use होता है जिदर temporary हम लोग काम करना है जिदर हम लोग 5-10 विनिट, एक घंटा, मैक्सिम दो घंटा काम करना है rod earthing, rod earthing हम लोग mainly residential हमारा घर में छोटा consumer है तो उस जगह में rod earthing करा जाता है मिट्टी के अंदर, एक रोड ले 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 दे, 6-8 feet का rod वो आंदर, मिट्टी के अंदर डाल देते हो कालेज उस जगह में, पाइब और आर्टिंग करा जाता है पाइब आर्टिंग सेम rod earthing की जैसा, एक पाइब मिट्टी के अंदर डालने के बाद, और पाइब के चारो तरफ से भोल रहता है चारो तरफ से होल रहता है, एसा पुरा वोल दाये, पुरा होल इतना यह मिट्टी के नीचे पुरा डाल दे जाता है, इधर चारकोल नमक डाला दा रहता है, और उपर से यह वाला पाइब का फानेल डाल देए, किसी वह सामर सीजिन में मिट्टी के अंदर पानी कम हो गिया तो उपर से नमक का पानी डालते है, कि उन्हां आर्थिंग और भी प्रपार होता है, उस ताइम तो इस जगह से एक कोयर टैप करके, नाट बोल्टिंग करके ले लेते हैं, और जी आई और कोफर और आर्थिंग में यूज होता है, मैक्सिम दो टैपका ओयर, एक कोपर और एक जी आई, किसी भी एक ओयर लेके हम लोग काम कर सकते हैं, प्लेट आर्थिंग है, यह हेवी लोड के लिए, जैसे इंडस्टी में, इंडस्टी में बहुत ज्यादा लोड रहता है, आपको सब प्लेट आर्थिंग सबसे ज्यादा आपको देखने को मिलेगा, तो प्लेट आर्थिंग मैक्सिमम लोड के लिए होता है, जिदार मैक्सिमम लोड के उपर काम कर जाता है, उस जगा में हुज होता है, तो प्लेट आर्थिंग सेंपिल, एक कॉपर का प्लेट लेट लेट ल यह पूरा एरिया चारकोल नमक के लेयर से उपर आएगा तो आपको जैसा बता जाता है यहां से नमक का पानी डालते हैं तो यहां से और डेल लेके हम लोग काम करते हैं यह वाला अर्थिंग मैक्सियम यूज होता है यह रॉप प्लेज में पहाड़ी एरिया में जिदर पारी इरिया है उस जगह में यह वरेजेंटल अर्थिंग यूज होता है कि ऋना उसी जगह में मिट्टिक लेर बहुत नीच रहता है बहुत नीचे जो आपको दो मिलेगा उसी ज्यगह में क्या करते हैं णाम 6-8 feet का एक जाली करतें ऐसा जाली वहना थे आर उसके चारो तरब ऐसा करके पूरा के पूरा पूरा अर्थिंग गुमाते जी आए को पर का आर्थिंग का पूरा उसके बाद बहुत सारा निकाल जाता है दो से तीन फीट नीचे घड़ा करके यह त्वाला जाली को नीचे पूरा के पूरा वराइजेंटल ही रखके हम लोग आर्थिंका श्ट्रीप निकल के हम लोग काम करते यह मैक्सिममी दिखाई देता है और रॉक प्लेस में पहाड एरिया में आपको ज्यादा सबसे ज्याद सब्सक्राइब कीजिए और सबसे पहले देखने के लिए यह बिल्कुल फ्री है